Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 10.1 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। Find the perimeter of each of the following shapes. In shapes का पेरीमीटर आपको निकालना है। ए पार्ट में दिया है a triangle of sides 3 centimetre, 4 centimetre and 5 centimetre. एक ट्रायंगल दिया है जिसकी एक साइड 3 सेंटीमीटर है, एक 4 सेंटीमीटर है और एक 5 सेंटीमीटर है। इसका पेरीमीटर निकालना है। पेरीमीटर होता है किसी भी क्लोज्ड फिगर की जो सारी साइड्स होती हैं उनका लेंथ का सम, यानी कि उसकी बाउंड्री का सम। तो इन तीनों साइड्स को हम प्लस कर देंगे तो इस ट्रायंगल का पेरीमीटर आ जाएगा। तो perimeter of triangle is equal to ये जो साइड्स हैं इनका सम कर देंगे, 3 प्लस 4 प्लस 5 ब्रैकेट में लेके और सेंटीमीटर में लास्ट में मैं कॉमन लगा दूंगा। 3 और 4 7, 8 9 10 11 12, तो ये हो गया है 12। तो इस ट्रायंगल का पेरीमीटर हो गया है 12 सेंटीमीटर। बी पार्ट पढ़ते हैं। बी के अंदर है an equilateral triangle of side 9 centimetre. एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, 9 सेंटीमीटर उसकी साइड है। इक्विलेटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी तीनों साइड्स बराबर होती हैं। तो 9 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर, तो इन तीनों का सम कर देंगे तो हमें इसका पेरीमीटर पता चल जाएगा। लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल का पेरीमीटर निकालने के लिए हम डायरेक्ट फॉर्मूले का भी यूज कर सकते हैं। फॉर्मूला होता है 3 मल्टीप्लाई साइड, क्योंकि इसमें तीन साइडें होती हैं और तीनों की लेंथ बराबर होती है। अब यहां हम इनको प्लस कर ले, इनको प्लस करेंगे तो 27 आएगा, या एक साइड को 3 से मल्टीप्लाई कर दे तो भी 27 आएगा। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का पेरीमीटर हम डायरेक्ट फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं। तो 3 इंटू साइड होता है इसका फॉर्मूला, 3 इंटू साइड है 9 सेंटीमीटर और 9 थ्री जार हो गया 27 सेंटीमीटर। तो ये इसका पेरीमीटर हो गया। C figure, an isosceles triangle with equal sides 8 centimetre each and third side 6 centimetre. एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें दो साइड्स की लेंथ बराबर होती है, with equal sides 8 centimetre each, और उसकी जो इक्वल साइड्स है ना वो 8 8 सेंटीमीटर की है, and the third side 6 centimetre, और जो तीसरी साइड है वो 6 सेंटीमीटर की है। फिगर दिखाता हूं आपको, इस तरह से है ये, या फिगर देख रहे हो सी पार्ट की आइसोसेलेस ट्रायंगल है ये। इसमें जो इक्वल वाली साइड्स हैं उनकी मेजरमेंट 8 सेंटीमीटर है दोनों की, तीसरी साइड इसमें 6 सेंटीमीटर है। तो इसका पेरीमीटर निकालना है तो सिंपली इसकी साइड्स को हम ऐड कर देंगे, तो 8 8 और 6 Eight plus eight centimetre plus ये सिक्स सेंटीमीटर। मैं सेंटीमीटर लास्ट में कॉमन लगा लेता हूँ ऐसे, तो नंबर नंबर हो गया है एट और एट सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी टू हो गए। तो ट्वेंटी टू सेंटीमीटर इस ट्रायंगल का पेरीमीटर हो गया। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।